हेलो गाइस, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है Manish Gupta और आप देख रहे हैं BSCG lectures। तो गाइस, आशा करता हूं कि आप सभी कुशल मंगल होंगे और अपने अपने घर घर पे प्रिपरेशन कर रहे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। तो गाइस, बीच में बहुत बड़ा गैप आ गया हमारे videos में, हम videos अपलोड नहीं कर पा रहे थे क्योंकि हमारा जो फ़ोन है वो डैमेज हो गया। देन उसके बाद अभी तक रिकवर नहीं कर पाया मैं उसे। देन गाइज, इसी कारण आ, मेरा फ़ोन, मेरे फ़ोन में जो आ, क्या कहते हैं आईडी जो लॉगिन था BSCG lectures का, वो मैं अभी तक रिकवर नहीं कर पा रहा हूँ, जिसके कारण आ, मैं वीडियो पब्लिश नहीं कर पा रहा था। तो जब ये वीडियो आएगी तब तक मैं रिकवर कर चुका हूँगा इसको, तब तक मैं अभी रिकॉर्ड करके आप लोगों के लिए एक तरीके से प्लेलिस्ट तैयार कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चों द्वारा BSCG lecture चैनल को बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट देखने को मिला, बहुत ही ज़्यादा लोगों ने इसे सराहा, पसंद करा। तो इसलिए हमने सोचा कि अब क्यों ना इसे कंटिन्यू किया जाए और आप सभी को ये लेक्चर्स के माध्यम से आपकी स्टडी को पूरा किया जाए। तो गाइज, एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है BSCG lectures में, और हम किताब पढ़ रहे थे BBYCT 131। ठीक है गाइज, तो आ, ये तो चैप्टर का शुरुआत था। ये क्या कहते हैं, हमने उससे पहले वायरस के बारे में पढ़ा, वायरस के general account and economic importance के बारे में पढ़ा, फिर उसके बाद वायरस के रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ा, फिर उसके बाद बैक्टीरिया के general account and economic importance के बारे में हमने पढ़ा था, और देन अब हम बैक्टीरिया के आ, क्या कहते हैं रिप्रोडक्शन पे पहुंच चुके हैं। कहाँ पहुंचे हैं? रिप्रोडक्शन, जो चौथा वाला चौथा यूनिट है हमारा बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन। ठीक है गाइज, बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, क्या-क्या समझने वाले हैं आज के वीडियो में, तो इस पे अभी हम चर्चा करते हैं। तो गाइज, बैक्टीरिया में देखिए आपका आ, जैसे कि यहाँ पे 4.2 में लिखा है, पहला ये असेक्सुअल हो गया, बाइनरी फ्यूजन हो गया, एंडोस्पोर हो गया, एक्सोस्पोर हो गया, सिस्ट हो गया। फिर उसके बाद जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, कंजुगेशन पढ़ेंगे, ट्रांसडक्शन पढ़ेंगे और ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ेंगे। देन उसके बाद हमारी समरी है, फिर उसके बाद टर्मिनल क्वेश्चंस भी हैं और उसके बाद हम आंसर्स आंसर्स भी उसके जानेंगे। ठीक है गाइज, तो यहाँ पे इंट्रोडक्शन स्टार्ट होता है हमारा बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन का। रिप्रोडक्शन का मतलब आपको पता ही होगा कि जब कोई भी ऑर्गेनिज्म अपनी पॉपुलेशन को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, तो देन वो किसके थ्रू करते हैं, तो रिप्रोडक्शन के थ्रू करते हैं। ठीक है, रिप्रोडक्शन भी आपका टू टाइप्स का होता है, असेक्सुअल होता है, असेक्सुअल होता है और सेक्सुअल होता है। ठीक है गाइज, ये भी एक छोटी सी बात थी बिल्कुल। अ, तो देखिए इंट्रोडक्शन में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं बैक्टीरिया के बारे में। तो बैक्टीरिया क्या है? Bacteria can reproduce, bacteria can reproduce by asexual reproduction through fission, ठीक है। जो बैक्टीरिया जो रिप्रोड्यूस करता है या पॉपुलेशन इंक्रीज करता है वो किसके थ्रू करता है? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू करता है। और उसमें कौन सा मेथड है? तो वो है फीजन। क्या है? फीजन, फीजन। देखिए गाइज होता क्या है, एक होता है फीजन होता है और एक होता है फ्यूजन। क्या होता है? फ्यूजन, फ्यूजन। अगर हम गैमेटिक रिप्रोडक्शन, गैमेटिक रिप्रोडक्शन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो उसमें क्या होता है, दो, अ, गैमेट्स का क्या होता है, फ्यूजन होता है। क्या होता है, आपस में वो दोनों क्या होते हैं, एक साथ जुड़ जाते हैं, कंबाइन होके, और देन एक सेल फॉर्म करते हैं, है एक सेल फॉर्म करते हैं। क्या होते हैं ये, ये होते हैं, एक हैप्लॉइड सेल होता है, एक और हैप्लॉइड सेल होता है, दोनों मिलके डैप्लॉइड सेल बनाते हैं, ठीक है गाइज। इतना आपको मालूम होगा। फिजन में क्या है, फिजन में गाइज क्या है कि सेल एक ही होगा हमारा, क्या होगा, सेल एक ही होगा हमारा। इसमें क्या होगा, इसमें आ, क्या कहते हैं, एक तरीके से टूटेगा, ये क्या होगा, ब्रेक डाउन होगा, एंड देन ये क्या होगा, एक चैन के रूप में या फिर एक कह सकते हैं दो ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने देखा कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है, सॉरी हाँ, तो वो एक फ्यूजन के माध्यम से, यहाँ पे फ्यूजन के मीडियम से हमारा रिप्रोड्यूस करता है बैक्टीरिया। एंडोस्पोर भी हो गया, सिस्ट फॉर्मेशन भी हो गया। बाइनरी और फ्यूजन, सॉरी फिजन और binary fission is a trait of bacteria and is only shared by some yeast, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता भी होगा कि फिजन जो है, फिजन वो क्या है कि बाइनरी फिजन जो होता है, या फिजन का यहाँ बाइनरी फिजन, बाइनरी फिजन जब क्या होता है कि एक, एक सेल से दो सेल कन्वर्ट हो जाए, टूट के दो सेल बन जाए, तो वो क्या होता है, बाइनरी फिजन होता है। और एक होता है मल्टीपल फिजन, मल्टीपल फिजन यानी एक सेल जो है बहुत सारे सेल में टूट के बन जाए, तो देन वो क्या होता है, मल्टीपल फिजन, है ना। जैसे कि ये प्लाज्मोडियम में होता है, ये आपका ईस्ट में होता है ना, बाइनरी फिजन आपका ईस्ट में होता है, बडिंग। तो देखिए क्या है guys, and is only shared by some yeast, तो ये किसके द्वारा, कुछ ईस्ट द्वारा ही ये चीज शेयर किया जाता है, ये भी आपको पता होगा गाइज। तो sexual reproduction that occurs in bacteria is quite different from the one encounter in eukaryotes. तो जैसा कि हमें मालूम है कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है जो कि बैक्टीरिया में होता है, वो क्या होता है, बिल्कुल ही ज़्यादा डिफर होता है जो कि यू यूकैरियोट्स ऑर्गेनिज्म में आपको मिल जाएंगे। यूकैरियोट्स ऑर्गेनिज्म लाइक आपका प्रोटोजोआ हो गया, आपका एनिमल हो गए, या एनिमल सेल्स जो भी हैं, जो यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं, यानी आप क्या कहते हैं बैक्टीरिया सेल्स को छोड़ दें, उसके अलावा सारे ही आपके यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं। तो यूकैरियोटिक सेल में रिप्रोडक्शन जो होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, वो थोड़ा अलग टाइप का होता है, but it involve, but it involve In does involve genetic recombination. और इसमें क्या होता है, एक चीज और है कि इसमें एक तरीके से जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन इन्वॉल्व होता है। तो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन क्या होता है उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, अभी डिस्कस करेंगे। तो देखिए क्या होता है, the genetic transfer and recombination in bacteria could take place via mechanism of conjugation, transduction and transformation. तो यही जो आपका जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है वो किसके थ्रू होता है, वो होता क्या है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन कि जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन में जीन्स का ट्रांसफर होता है एक बैक्टीरिया से दूसरी बैक्टीरिया में, और इससे भी करने में, इस मेथड को भी करने में इसमें तीन मैकेनिज्म लगते हैं। तो पहला आपका हो गया कंजुगेशन हो गया, दूसरा ट्रांसडक्शन हो गया, तीसरा ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। तो गाइज ये इंट्रोडक्शन था इस चैप्टर का। अब हम स्टार्ट करते हैं असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस प्रकार से बैक्टीरिया में हमें देखने को मिलता है। The genetic material in bacteria is organized as a continuous circular strand of DNA. तो जेनेटिक मटेरियल जो होता है बैक्टीरिया में वो किस प्रकार का होता है, वो एक तरीके से कंटिन्यूअस क्या होता है, कंटिन्यूअस सर्कुलर स्ट्रैंड के रूप में होता है, कंटिन्यूअस सर्कुलर स्ट्रैंड के रूप में होता है। क्या होता है वो, डीएनए होता है। जेनेटिक मटेरियल आपका क्या होता है, डीएनए होता है और आरएनए होता है। ये आपको पता होगा, बिल्कुल ही बिल्कुल अच्छे से पता होगा। तो देखिए क्या है, this circular of this circle of DNA is localized is an area is called nucleoid. अब जो आपका जो सेल होता है, बैक्टीरियल सेल होता है, बैक्टीरियल सेल में क्या होता है, एक तरीके से न्यूक्लियोइड होता है। क्या होता है, न्यूक्लियोइड, है ना, न्यूक्लियोइड। अब ये न्यूक्लियोइड क्या होता है, तो ये होता है the they lack a definite nucleus unlike eukaryote. Eukaryotes में आपने देखा होगा कि यूकैरियोट सेल होता है और उसमें एक आ, क्या कहते हैं न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस न्यूक्लियस क्यों होता है, तो न्यूक्लियस के पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस होता है, है ना, लेयर होता है, मेम्ब्रेन बाउंड लेयर होता है, देन जिसके इसके अंदर की जो फ्लूइड को है प्रोटेक्ट करके रखता है। लेकिन अगर हम बात करें प्रोकैरियोटिक सेल की बात करें तो प्रोकैरियोटिक सेल में जो न्यूक्लियोइड होता है उसका जो न्यूक्लियर क्या कहते हैं फ्लूइड होता है वो क्या होता है, बिखरा होता है सेल में, ठीक है। तो bacterial cell possesses one और मोर प्लाज्मिड्स। जो बैक्टीरियल सेल्स होता है, बैक्टीरियल सेल्स क्या होता है, एक या एक से अधिक, है ना, वन और मोर देन वन प्लाज्मिड क्या है, कंटेन करता है, ठीक है। तो प्लाज्मिड्स क्या होता है, तो प्लाज्मिड्स हमने पहले भी पढ़ रखा है, जब हम क्या कहते हैं बैक्टीरिया के बारे में पढ़ रहे थे, उसके जनरल अकाउंट के बारे में पढ़ रहे थे, तो हमने प्लाज्मिड्स के बारे में पढ़ा था। तो देखिए क्या है, प्लाज्मिड्स जो होता है, प्लाज्मिड्स जो होता है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए होता है। क्या होता है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए होता है, डीएनए स्ट्रैंड होता है दैट कैन रेप्लिकेट इंडिपेंडेंटली, जो कि रेप्लिकेट करता है लेकिन वो क्या होता है, इंडिपेंडेंटली, है ना, इंडिपेंडेंटली स्वतंत्र रूप से वो क्या करता है, रेप्लिकेट करता है। ये बात आपको समझ में आ गई। But they themselves are not responsible for reproduction, but वो खुद क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल नहीं होते रिप्रोडक्शन के लिए। ये बात क्लियर है आपका।
प्लाज्मिड्स क्या होते हैं? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए होते हैं, डीएनए स्ट्रैंड होते हैं, और वो रेप्लिकेट करते हैं क्या? इंडिपेंडेंटली रेप्लिकेट करते हैं, लेकिन वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होते रिप्रोडक्शन में, यानी वो एक से दो बनाने वाला काम नहीं करते। आगे बात समझे, पॉपुलेशन इंक्रीज करने का काम नहीं करते। तो क्या करते हैं तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले हम बाइनरी फ्यूजन पे आते हैं, binary fission, sorry binary fission पे आते हैं। तो बाइनरी फिजन होता क्या है? तो देखिए गाइस, बाइनरी फिजन के बारे में अभी हमने इंट्रोडक्शन में अभी मैंने बता दिया था कि एक होता है फिजन और एक होता है फ्यूजन, ये चीज मैंने बता दिया, ठीक है। जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो फ्यूजन के थ्रू होता है, और जो असेक्सुअल होता है वो फिजन के थ्रू होता है। फिजन में क्या होता है, एक सेल दो सेल में टूट जाते हैं, ठीक है, और जो फ्यूजन होता है दो सेल जुड़ के एक सेल बनाते हैं, है ना। तो ये आपका क्लियर है। अब बाइनरी में क्या होता है, दो सेल, एक सेल क्या होता है, दो सेल में टूटते हैं तो इसे बाइनरी फिजन कहते हैं, और एक सेल कई सेल में टूटता है तो ये मल्टीपल फिजन होता है, ठीक है। तो ये तो हमारी छोटी छोटी सी बात थी, इसे हमने क्लियर कर रखा था। तो देखिए क्या है, बाइनरी फिजन के बारे में अभी पढ़ेंगे हम। देखिए, in bacterial cells, in bacterial cell asexual reproduction occur through transverse binary fission. किसके थ्रू होता है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन? तो ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन के थ्रू होता है। ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन क्या होता है? तो देखिए, the mother cells develop, mother cell क्या करता है, डेवलप करता है एक ट्रांसवर्स सेल वॉल। क्या करता है? ट्रांसवर्स सेल वॉल डेवलप करते हैं मदर सेल, जो कि आपका डिवाइड होने जा रहा है, जो सेल आपका डिवाइड होने जा रहा है वो क्या होता है, ट्रांसवर्स क्या कहते हैं, ट्रांसवर्स सेल वॉल बनाता है, and then divides into daughter cell. और किसमें है, जब ट्रांसवर्स सेल वॉल बन जाता है तो देन उसके बाद वो क्या हो जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं दो डाउटर सेल में, ठीक है। वही मदर सेल क्या बन जाती है, दो डाउटर सेल बन जाती है। क्या बन जाती है, दो डाउटर सेल बन जाती है, ठीक है गाइज, इतना आपको क्लियर हो गया। तो देखिए, the transverse wall is formed centripetally. Centripetally क्या होता है, देखिए सेंट्री सेंट्रीपिटली क्या होता है, जैसे कि हमने पढ़ा था, दो तरह के फोर्स पढ़े थे, एक पढ़ा था हमने सेंट्रीपिटल पढ़ा था फिजिक्स में, है ना गाइज, आप सभी जानते हो, एक सेंट्रीपिटल था और एक सेंट्रीफ्यूगल था। क्या था, सेंट्रीफ्यूगल, है ना, सेंट्रीफ्यूगल। तो एक तरीके से ये पॉइंट है, एंड देन यहाँ पे क्या है, इस पॉइंट की तरफ ये एक हमने एक बार देखा ना, जैसे कि यहाँ से कोई व्यक्ति है और एक धागा बांध के स्टोन को ऐसे ऐसे करके राउंड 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 घुमा रहा होता था। तो देन क्या है, इसमें दो तरह का फोर्स लग रहा था। तो जो बाहर की तरफ लगता था उसे हम क्या कहते थे, सेंट्रीपिटल फोर्स कहते थे। क्या कहते थे, सेंट्रीपिटल फोर्स कहते थे। और जो ये इस पत्थर को अंदर की ओर खींच रहा हो, हाँ, इस ये सेंटर पे जिधर पे घूम रहा है उसको हम क्या कहते थे, सेंट्रीफ्यूगल, है ना, सेंट्री सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते थे, ठीक है गाइस। तो सेंट्रीपिटल सेंट्रीफ्यूगल आप समझ गए होंगे। तो देखिए क्या होता है सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल क्या होता है।
कट भी नहीं हो रहा है। देखिए centripetally due to in growth of the cell. जैसे कि अगर मैं बात करूं, ये एक सेल है, ये एक सेल है, ये सेल है। अब ये क्या होगा, ये डिवाइड होगा, क्या होगा, डिवाइड होगा। तो देन क्या होगा, ये फोर्स लगाएगा, एक तरह का फोर्स लगाएगा डिवाइड होने के लिए, जो कि फोर्स किस टाइप का होगा, सेंट्रीपिटली होगा। क्या होगा, सेंट्रीपिटली। इस साइड ये, ये वाला जो सेल है यहाँ पे ब्रेकेज, ये मतलब एक तरीके से वॉल सा बनेगा। देन उसके बाद ये क्या है, ये वाला सेल इस तरफ भागने की कोशिश करेगा और ये वाला सेल इस तरफ भागने की कोशिश करेगा। देन जब ये आपस में इस तरीके से फोर्स लगाएंगे, देन कुछ समय बाद क्या होगा, ये दोनों सेल जो है एक सेपरेट सेल फॉर्म कर लेंगे। सेपरेट सेल फॉर्म कहने का मतलब है वो दोनों अलग हो जाएंगे और वो क्या बन जाएंगे, डाउटर सेल बन जाएंगे। ठीक है गाइज, डाउटर सेल मीन्स जो हमारे ऑफस्प्रिंग्स तैयार होंगे वायरस ये बैक्टीरिया द्वारा, वो हमारे क्या कहलाएंगे, डाउटर सेल्स कहलाएंगे। कोई दिक्कत किसी को? चलिए क्लियर हुआ यहाँ पे। तो अब हम आगे वाले टॉपिक पे चलते हैं। इसमें लिखा है one cells doubles in size and split into half to produce two identical daughter cells. ठीक है, तो मैंने बताया कि जैसे कि वन सेल क्या होता है आपका, हाँ, वन सेल क्या हो जाता है, डबल हो जाता है, इस तरीके से डबल हो जाता है, और क्या हो जाता है वो सेंटर, ये क्या कहते हैं, और स्प्लिट होके यहाँ से ऐसे इस तरीके से स्प्लिट होके दो एक आइडेंटिकल डॉटर सेल में चेंज होता है। आइडेंटिकल यानी दोनों सेल्स जो होंगे वो एक जैसे दिखेंगे, दोनों सेल्स जो होंगे क्या होंगे, एक जैसे दिखेंगे, कोई अंतर नहीं होगा उसमें। यहां तक भी बात क्लियर है। देखिए आगे, the time it takes, time it takes for a bacterial cells to grow and divide into two is called doubling time. अब देखिए जो सेल जो है बैक्टीरियल सेल है, जब वो क्या होता है डिवाइड हो रहा होता है, है ना, टूट रहा होता है, तो देन जो उसमें जो टाइम लगता है उसको ग्रो होने में या डिवाइड होने में टाइम जो लगता है उसको हम क्या कहते हैं, डबलिंग टाइम कहते हैं। क्या कहते हैं, डबलिंग टाइम। तो डबलिंग टाइम समझ गए। अब अगर हम बात करें ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशन की, तो the doubling time of some different, sorry some bacteria can be as short as 20 minutes. ठीक है, तो यानी जो फेवरेबल कंडीशन में जब बैक्टीरिया क्या होता है डिवाइड होता है, या मैं बोलूँ ग्रो करता है, तो वो क्या होता है कम मतलब 20 लगभग लगभग 20 मिनट के आसपास समय लगाता है, है ना। फेवरेबल कंडीशन में मोर मतलब जल्दी जल्दी बैक्टीरिया क्या करता है अपने आप को डिवाइड करने की कोशिश करता है। अगर हम मोस्ट ऑफ बैक्टीरिया की बात करें, मोस्ट ऑफ बैक्टीरिया की बात करें तो जो स्पीसीज जो होते हैं, मोस्ट ऑफ बैक्टीरिया स्पीसीज होते हैं, वो डबलिंग टाइम क्या होते हैं कि डबलिंग टाइम उनमें कितना होता है, लगभग लगभग 1 से 4 घंटे के बीच में उनमें डबलिंग हो जाती है। बात यहाँ पे क्लियर है। When the bacterial cells formed by binary fission do not separate a chain bacteria may be form. अगर जब डाउटर सेल है, डाउटर सेल है इस तरीके से डाउटर ये सॉरी क्या कहते हैं मदर सेल है जो भी है, वो अगर फ्यूजन करती है, क्या करती है, बाइनरी फ्यूजन करती है, और ये जो है इस तरीके से जो सेपरेट स्प्लिट हो रही है, और ये स्प्लिट ना होकर एक साथ क्या हो, जुड़ी रह जाए, है ना, क्या हो जाए, अटैच्ड रह जाए, अटैच्ड रह जाए, तो देन वो क्या होगा, वो बैक्टीरिया एक तरीके से चेन फॉर्म करती चली जाएगी। चेन आप समझ रहे हैं ना, एक साथ एक जुड़ी हुई चेन, इस तरीके से चेन, जैसे बडिंग में भी आपका चेन बनता है, देन इसमें भी आपका चेन फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो अब गाइज हम क्या पढ़ेंगे, डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में पढ़ेंगे। डीएनए रेप्लिकेशन क्या होता है, किसमें होता है, तो डीएनए रेप्लिकेशन देखिए, डीएनए रेप्लिकेशन और bacterial chromosomal chromosome is circular and it replicates itself resulting in production of two circular chromosome, ठीक है। जो आपका डीएनए होता है, या मैं बोलूं बैक्टीरियल क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोम्स ही आपके क्या होते हैं, जेनेटिक मटेरियल कैरी करते हैं। बात क्लियर है, डीएनए कहें या क्रोमोसोम्स कहें, क्रोमोसोम्स के अंदर ही डीएनए होते हैं, है ना। तो डीएनए जो होते हैं या क्रोमोसोम्स होते हैं वो क्या होते हैं, सर्कुलर होते हैं, हाँ। और क्या होता है, वो जब रेप्लिकेट करते हैं, खुद में ही रेप्लिकेट करते हैं, और वो क्या करते हैं, प्रोडक्शन क्या करते हैं, सर्कुलर क्रोमोसोम, दो सर्कुलर क्रोमोसोम्स का प्रोडक्शन करते हैं। जब डिवाइड होता है ना सेल, तो देन क्या होता है, उसके क्रोमोसोम्स भी डिवाइड होते हैं। क्या होते हैं, क्रोमोसोम्स, इस तरीके से ये सर्कुलर जो आपको दिख रहा होगा इस जगह पे सर्कुलर, तो ये क्रोमोसोम्स भी डिवाइड होते हैं और वो क्या होते हैं, दो सर्कुलर, सर्कुलर क्रोमोसोम्स में टूट जाते हैं। यहां तक क्लियर हुआ। देखिए क्या है आगे, the chromosomes is duplicated at the site that transfers the whole chromosome and is called the replicating fork, ठीक है। जब ये क्रोमोसोम्स जब है, क्रोमोसोम क्या होता है, जब डुप्लीकेट कर रहा होता है, अपने आप को डबल कर रहा होता है, तो जो वो साइट होता है, जो ट्रांसवर्स साइट होता है डेट, वहां पे क्या होता है, होल क्रोमोसोम्स क्या होता है, क्या कहलाता है, वो कहलाता है रेप्लिकेटिंग फॉर्क। इस तरीके से देखिए ये क्या होता है, ये गोला एस इस तरीके से आपका क्रोमोसोम हो गया, फिर ये क्रोमोसोम क्या होता है, इस तरीके से टूटता है, इस तरीके से टूटता है, और देन क्रोमोसोम क्या करता है, जब वो डबल हो रहा होता है, डबल हो रहा होता है, क्योंकि हम डीएनए की बात कर रहे हैं, क्या है डीएनए, और डीएनए में क्या होता है, डबल स्ट्रैंड होता है, डबल मतलब यहाँ डबल स्ट्रैंड डीएनए की बात हो रही है ना। तो देखिए क्या है, यहाँ पे <clears throat> जो स्ट्रैंड होता है, इसका स्ट्रैंड ये क्या होता है, डबल स्ट्रैंड डीएनए, इस तरीके से जो है, इस तरीके से जो स्ट्रैंड होता है वो यहाँ पे क्या होता है, टूटने लगता है ना। यहाँ पे जब डिवाइड हो रहा होता है ना ये क्रोमोसोम आपका, तो यहाँ टूटने लगता है। तो इसी चीज को हम क्या कहते हैं, यहीं पे जहाँ पे ये जो अलग हो रहा होता है, अलग अलग ये रास्ते एक्वायर कर रहे हैं, तो देन क्या है, ये रेप्लिकेटिंग फॉर्क कहलाता है। क्या कहलाता है, रेप्लिकेटिंग फॉर्क। और ये कब दिखेगा आपको, जब ये रेप्लिकेट कर रहा होता है, है ना, जब ये रेप्लिकेट करता है तो देन आपको तब ये रेप्लिकेटिंग फॉर्क बनता हुआ दिखता है। क्या है, रेप्लिकेटिंग फॉर्क, ठीक है। तो रेप्लिकेटिंग फॉर्क जब आपका बन जाता है तो इस तरीके से आपका क्या होता है, इस तरीके से एक जो आ, क्या कहते हैं, आ, क्या, क्या, क्रोमोसोम है, एक इसमें चला जाता है और एक जो है रेप्लिकेटिंग फॉर्क होके इसमें चला जाता है। और ये क्या होता है, ये भी अंदर में जाके डबल स्ट्रैंड बना लेते हैं। क्या बनते हैं, डबल स्ट्रैंड बना लेते हैं इस तरीके से, और देन उसके बाद जब देखें तो इस, इस तरीके से वो भी सर्कुलर करके क्रोमोसोम्स को फॉर्म कर लेते हैं, इस तरीके से सर्कुलर करके क्रोमोसोम्स को फॉर्म कर देते हैं। तो इस तरीके से इसमें डिवीजन हो जाता है, ठीक है गाइस। तो देखिए अभी हम रेप्लिकेटिंग फोर्क पे ही थे, तो at this point two strands become four, है ना। जैसे कि मैंने बताया कि जब वो दो टूटेगा फिर देन जब वो अलग होगा तो देन एक और स्ट्रैंड फॉर्म करेगा, वो भी एक जो सिंगल वाला जो हटा फोर्क, ये रेप्लिकेटिंग फोर्क होने के बाद जो सिंगल स्ट्रैंड है वो भी डबल बनाएगा और जो दूसरा सिंगल स्ट्रैंड है वो भी डबल बनाएगा, है ना। तो डबल डबल कितना हो जाएगा आपके फोर स्ट्रैंड्स हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, फोर स्ट्रैंड बना लेंगे। और बोथ डॉटर सेल्स जो क्रोमोसोम्स है, one strand comes from the parent and other is newly formed and semi conservative, ठीक है। क्या होते हैं वो जो क्रोमोसोम्स होते हैं अलग होने के बाद जब पेरेंट्स से जब अलग होते हैं तो जब न्यूली फॉर्म्ड होते हैं वो क्या होते हैं, सेमी कंजर्वेटिव, यानी as the new double strands are formed, है ना। जैसे कि आपको देखने को मिलता है कि दोनों ही क्या होते हैं आपस में डबल स्ट्रैंड फॉर्म कर लेते हैं और each origin point moves away from the cell wall attached towards the opposite ends of cell, ठीक है। तो जो आपके जो सेल वॉल होते हैं जो अटैच्ड होते हैं किससे, अपोजिट एंड्स में अटैच्ड होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं एक पॉइंट से। क्या होते हैं, जिस जिस जगह पे अटैच्ड होते हैं, जिस तरीके से इस तरीके से अटैच्ड होते हैं, इस पॉइंट से क्या होते हैं, अलग हो जाते हैं, है ना, अलग हो जाते हैं ये। तो ये कैसे होते हैं, तो सेंट्रिपिटली होते हैं, सेंट्रिपिटली है ना, सेंटर के बाहर जो फोर्स लगता लग रहा होता है उसे सेंट्रिपिटली फोर्स कहते हैं। तो सेंट्रिपिटली वो अ, अलग हो जाते हैं। देखिए फिर क्या हो जाता है, सेल डिवीजन होता है। तो सेल डिवीजन क्या है, a peripheral ring, a peripheral ring of plasma membrane invaginates and grows centripetally to form a double membrane septum, ठीक है। जब क्या होता है कि जब पेरिफेरल रिंग जो होता है, peripheral ring of plasma membrane, वो क्या करता है, जब ग्रो करता है, क्या सेंट्रिपिटली ग्रो करता है। तो जब सेंट्रिपिटली ग्रो कर रहा होता है ना, तो एक तरीके से डबल आ, क्या कहते हैं, लेयर फॉर्म कर लेता है, मेम्ब्रेन, डबल मेम्ब्रेन बना लेता है, इस तरीके से डबल मेम्ब्रेन बना लेता है। और डबल मेम्ब्रेन को हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं गाइस, तो सेप्टम कहते हैं। क्या कहते हैं, सेप्टम कहते हैं, ठीक है, सेप्टम। तो ये याद रखिएगा सेप्टम क्या होते हैं, जब क्या होता है पेरिफेरल रिंग आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन से इन्वेजिनेट्स यानी अलग होता है, तो देन क्या होता है जब सेंट्रिपेटली वो अलग होने की कोशिश करता है तो वो वहां पे डबल मेम्ब्रेन सेप्टम फॉर्म कर लिया जाता है सेल द्वारा। द वॉल मटेरियल इज डिपॉजिटेड, जो द वॉल मटेरियल होता है डिपॉजिटेड बिटवीन, कहाँ डिपॉजिट होता है, किसके बिटवीन होता है, तो दो मेम्ब्रेन के बीच में डिपॉजिट होता है। वॉल मटेरियल किसके बीच में होता है, दो मेम्ब्रेन के बीच में डिपॉजिट होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, सेप्टम कहते हैं। The two events septum formation and cross wall synthesis occur concurrently. जो सेप्टम फॉर्मेशन होता है क्या होता है, वॉल के क्या होता है, अक्रॉस होता है, क्रॉस वॉल सिंथेसिस होता है। देन वो क्या होता है, अकोर कैसे होता है, कॉन्क्रीटली अकोर होता है, ठीक है। द सेल डिवीजन की बात करें is followed by separation of daughter cell as two unicellular bacteria by dissolution of matrix between the newly synthesized wall. अब क्या होता है कि जो सेल वॉल होता है या नहीं सॉरी सेल डिवीजन होता है वो किनके थ्रू होता है, जो सेपरेशन होता है किसका, डॉटर सेल का सेपरेशन होता है किसमें, दो अलग-अलग बैक्टीरियल सेल में, और क्या हो जाते हैं, डिसोल्यूट हो जाते हैं। डिसोल्यूशन यानी सॉल्यूशन का क्या होता है, मैट्रिक्स का आ, मतलब बढ़ जाना एक तरीके से, है ना, आ, जो आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये सॉरी हाँ, आ, जो आपका साइटोप्लाज्म है वो भी बढ़ जाना। तो ये एक तरीके से फिर उसके बाद नया वॉल भी सिंथेसिस कर लेता है, क्या कर लेता है, नया वॉल सिंथेसिस कर लेता है। यहाँ पे देख ही रहे होंगे आप, ये आपका स्ट्रेप्टोकोसी है और ये आपका एस्चेरिचिया कोली है। एस्चेरिचिया कोली क्या होता है, ये देखिए एस्चेरिचिया कोली है, ठीक है। तो देखिए गाइस एस्चेरिचिया कोली, एस्चेरिचिया कोली के बारे में तो हमने बहुत बार पढ़ा है। इसका हमने क्या कहते हैं आ, सेल में ये क्या कहते हैं कल्टीवेट भी करा था, है ना हमने। आ, अगर सॉल्यूशन में, अगर मीडियम में हमने एस्चेरिचिया कोली को कई बार कल्टीवेट करके देख रखा पिछले पिछले चैप्टर्स में। तो यहाँ देखिए बाइनरी फिजन हो रहा है बैक्टीरिया में। ये आपका स्ट्रेप्टोकोसी है और ये आपका एस्चेरिचिया कोली है, ठीक है। ये कोसी शेप में गोल है, सर्कुलर है और ये सिलेंड्रिकल है ना, है ना, सिलेंड्रिकल शेप में। तो देखिए क्या है यहाँ पे, देखिए किस तरीके से ये डिवाइड हो रहा है। देन इसके बाद यहाँ पे इसके जेनेटिक मटेरियल यानी क्रोमोसोम्स कैसे हैं आपस में डिवाइड हो रहे हैं, है ना। इस तरीके से डिवाइड होने के बाद ये स्ट्रेप्टोकोसी अलग-अलग हो जाते हैं, इस तरीके से अलग-अलग बना लेते हैं या फिर चेन फॉर्म कर लेते हैं, है ना। तो इस प्रकार से इनमें डिवीजन हमें देखने को मिलता है। हम बात करें इस प्रोसेस में, during this process all the cellular constituent increase in number in such a way that each daughter cell gets not only complete uh, chromosome but also sufficient copies of other macromolecules and monomers including ions. तो जब क्या होता है कि जब ये क्या कहते हैं डिवाइड हो रहा होता है, क्या होता है सेल आपका डिवाइड हो रहा होता है, तो सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि उसमें आ, क्या कहते हैं उनका उनका डॉटर सेल जो है क्रोमोसोम्स को ही कंप्लीटली क्रोमोसोम्स को ही कंप्लीटली आपस में बांटता है, नहीं गाइज, उसके अंदर जो भी माइक्रो मैक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं, है ना, मैक्रो मॉलिक्यूल्स हो गया या अदर सफिशिएंट कॉपीज हो गए, है ना, जो भी आपके इसमें सेल ऑर्गेनेल्स मिल गए, उन सबको क्या होता है सफिशिएंट अलग-अलग कॉपीज तैयार करता है। एंड देन उसमें आयंस भी होते हैं, मोनोमर्स इंक्लूडिंग आयंस, ठीक है, मोनोमर्स आयंस आपको सब मिल जाएंगे। वो सबका क्या करता है डुप्लीकेट करता है, या मैं बोलूं आपस में विभाजित करना, एक तरह से डिवाइड करता है। अप्रोक्सीमेटली जितने भी उसके अंदर जो भी मेटल होते हैं वो आपस में एक दूसरे में डिवाइड कर लेते हैं, देन उसके बाद अलग होते हैं, तो एक तरीके से आइडेंटिकल सेल फॉर्म करते हैं या आइडेंटिकल बॉडी फॉर्म करते हैं। ये आपको मैंने बता दिया, ठीक है। तो सिर्फ ऐसा मत समझिए कि सिर्फ और सिर्फ क्रोमोसोम्स को ही हम क्या कहते हैं सेपरेट होते हैं, उसके अंदर जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं, मैक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं, माइक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं, सबको ही वो क्या करते हैं आपस में आ, इक्वल डिवाइड कर लेते हैं, कॉपीज बना लेते हैं, ठीक है। इन स्फेरिकल फॉर्म्स, अगर स्फेरिकल फॉर्म्स की बात करें, कोसी की बात करें, क्या होता है, कोसी आपका स्फेरिकल फॉर्म होता है, है ना, इस तरीके से स्फेरिकल फॉर्म होता है। और आपका जो डिवीजन होता है एनी प्लेन, किसी भी क्या होता है प्लेन पे हो रहा होता है, तो बट इन रॉड शेप्ड की बात करें, रॉड शेप्ड बेसिली की बात करें, डिवीजन किस तरीके से होता है, परपेंडिकुलर होता है along axis of the cell, है ना। क्या होता है परपेंडिकुलरली, परपेंडिकुलरली क्या होता है इस तरीके से आ, क्या कहते हैं जो आपका आ, मैंने बताया बेसिली होता है ना रॉड शेप्ड, वो अपने आप को डिवीजन करता है, ठीक है। तो कोसी की बात करें, इसमें तरह तरह के स्टेप्स को फॉलो करते हैं ये कोसी। कोसी में देखिए कितने टाइप्स के होते हैं, तो ये देखिए ये जो सिंगल है ये किस तरीके से कोकस में डिवाइड हो रहा है ना, इस तरीके से परपेंडिकुलरली कटता है और देन उसके बाद दो ये कोकस में चेंज हो जाता है, है ना, सेपरेट हो जाता है। और जब क्या होता है, जब रिमूव नहीं होते ये आपस में, मतलब एक तरीके से जो जॉइंट है यहाँ पे जॉइंट हो रखा है, ये अटैचमेंट जो है वो छूटता नहीं है, तो देन ये डायप्लोकोकस बनाते हैं, है ना। इसी तरीके से दो, अब ये देखिए ये दो बार यहाँ पे डिवाइड होते हैं तो स्ट्रेप्टोकोकस बनाते हैं, देन उसके बाद ये इस तरीके से चार इस तरीके से डिवाइड होते हैं, किस तरीके से राइट एंगल फॉर्म में ये डिवाइड होते हैं तो टेट्राकोकस बनाते हैं ना, ये टेट्राकोकस है, देखिए ध्यान से। और उसके बाद जब ये क्या कहते हैं क्यूबिकल शेप में जब वो क्या कहते हैं डिवाइड हो रहे होते हैं क्या कोसी, तो देन वो सरकिना शेप बनाते हैं। एंड देन एंड देन क्या होता है, किसी भी तरह का आप ये समझ लिए कि इसमें क्या होता है, आ, किसी भी प्लेन में इरेगुलर उनमें क्या हो जाए, डिवीजन हो जाए, तो इस तरीके से स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस बना लेते हैं। मतलब कोई भी सेल कहाँ कहीं भी आपस में एक दूसरे को अरेंज होकर चिपका हुआ मिलेगा आपको, ठीक है, अलग नहीं होता वो। अब बात करेंगे डिवीजन इन वन प्लेन, इसी में जो अभी हमने देखा यहाँ पे डिवीजन इन वन प्लेन, तो डिवीजन इन वन प्लेन कैसे होता है, if two division occur in the same plane, अगर जो दो डिवीजन होता है किसमें होता है, सेम प्लेन में होता है, है ना, दो डिवीजन आपको सेम प्लेन में जब दिखता है without separation of daughter cell, जब क्या हो सेल मतलब सेपरेट ना हो, ये चीज मैंने बताया ना आपको कि जब सेल सेपरेट नहीं होता तो और पेयर ऑफ सेल फॉर्म करता है तो उसको डायप्लोकोकस कहते हैं, ठीक है guys. When more than two divisions occur in the same plane, अगर मान लीजिए कि एक ही प्लेन में मतलब एक से ज्यादा डिवीजन हो रहा हो, एक से ज्यादा डिवीजन हो रहा है, जैसे कि मैंने बताया एक बार ऐसे ऐसे और देन एक बार ऐसे ऐसे, ठीक है, तो एक से अधिक क्या होता है, आ, क्या कहते हैं डिवीजन हो रहा होता है, तो उसके बाद क्या होता है आपको क्या देखने को मिलता है आ, कि आ, एक चेन तरीके से फॉर्म हो जाता है, स्ट्रेप्टोकोकस बन जाता है, ठीक है।
हाँ तो गाइज ये डिवीजन इन वन प्लेन मैंने बता दिया, जैसे कि आपको आ, क्या कहते हैं दो या आ, क्या कहते हैं, हाँ जब क्या होता है दो दो डिवीजन क्या होते हैं एक प्लेन में, सेम प्लेन में आपको मिल जाए तो देन वो आपको डायप्लोकोकस में आपके चेंज हो जाते हैं, है ना। बैक्टीरिया आपके डायप्लोकोकस डिवीजन होता है उनमें, ठीक है। अगर हम बात कर रहे थे दो या दो से अधिक डिवीजन हो जाए, मोर देन टू डिवीजन हो जाए, तो देन वो क्या करते हैं, स्ट्रेप्टोकोकस फॉर्म करते हैं, है ना। सेम प्लेन में दो या दो से अधिक, मोर देन टू, दो नहीं, दो होगा तो आपका डायप्लोकोकस होगा, दो से अधिक होगा देन मोर देन टू होगा, टू डिवीजन होगा तो सेम प्लेन पे तो आपका क्या होगा, चेन किस तरीके का फॉर्म होगा, स्ट्रेप्टोकोकस फॉर्म होगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो हम बात करते हैं division in more than one plane, division in more than one plane यानी एक प्लेन से ज्यादा, है ना, होता है ना टू डायमेंशन थ्री डायमेंशन, है ना। तो टू डायमेंशन के अलावा हम थ्री डायमेंशन की बात करेंगे, टू प्लेन की बात करेंगे। तो देखिए क्या है, two division at right angles result in groups four cells, example tetracoccus, ठीक है। जब दो आ, क्या कहते हैं, दो डिवीजन क्या हो, राइट एंगुलर हो, है ना, राइट एंगल में बने एंड देन रिजल्ट क्या हो, फोर सेल फॉर्म हो, इस तरीके से। ये देखिए ये आपको दिख रहा है ना टेट्राकोकस, दो एंगल, आइए क्या है, पहले इस तरीके से हुआ फिर इस तरीके से हुआ, तो हुआ ना राइट एंगल फॉर्म हुआ ना, राइट एंगल फॉर्म हुआ, ठीक है। तो जब राइट एंगल फॉर्म होता है तो यानी क्या होता है, वो टेट्राकोकस बनाता है। क्या बनाता है, टेट्राकोकस बनाता है, टेट्राकोकस। इसी तरीके से three division, three division each at right angle, अगर मान लो कि थ्री डिवीजन आपका क्या हो जाए, राइट एंगल हो जाए, तो इस तरीके से क्यूबिकल स्ट्रक्चर बनाता है, क्यूबिकल स्ट्रक्चर यानी सैरसीना, ठीक है, सैरसीना। ये देखिए इस तरीके से क्यूबिकल स्ट्रक्चर है ना, एक बार इधर एक बार इधर, फिर देन एक बार इधर, है ना, इस साइड पीछे की तरफ, तो देन वो सैरसीना फॉर्म करता है। बात यहाँ पे क्लियर हो गई, ये भी हमने पढ़ लिया। उसके बाद many irregular division, many irregular division कहने का मतलब है कि कोई भी बैक्टीरिया कहीं पे भी डिवीजन कर ले, यानी किसी भी प्लेन में क्या हो जाए, डिवीजन हो जाए, एक तरीके से क्लस्टर ऑफ सेल बन जाए, क्लस्टर ऑफ सेल, तो उसको हम क्या कहेंगे, स्टेफाइलोकोकस कहेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे इसका पिक्चर बना पड़ा है, स्टेफाइलोकोकस, इस तरीके से, है ना। यहाँ पे क्या है, इरेगुलर अरेंज है ये, है ना, इरेगुलर अरेंज है ये। देखिए उसके बाद हम पढ़ने जाएंगे एंडोस्पोर के बारे में पढ़ेंगे। क्या, एंडोस्पोर। अभी तक हमने क्या पढ़ा, बाइनरी फिजन के बारे में पढ़ा। क्या, बाइनरी फिजन के बारे में पढ़ा। अब एक दूसरा मीडियम है, दूसरा मीडियम है जिसमें बैक्टीरिया क्या करती है, असेक्सुअली रिप्रोड्यूस करती है। तो देखिए क्या है, bacteria can reproduce asexually through endospore formation, ठीक है। तो जो बैक्टीरिया होता है असेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है किसके, क्या फॉर्मेशन करके, तो एंडोस्पोर फॉर्मेशन यानी स्पोर फॉर्मेशन कह सकते हैं हम। तो वो किस टाइप का स्पोर होता है, तो वो एंडोस्पोर होता है, ठीक है।
During this process an actively growing bacterium becomes dormant. तो जिस इस इस प्रोसेस में क्या होता है, जो एक्टिवली ग्रोइंग बैक्टीरिया होता है वो क्या हो जाता है, डॉर्मेंट हो जाता है। डॉर्मेंट एक तरीके से कह सकते हैं निष्क्रिय हो जाता है, है ना, एक तरीके से एक्टिव नहीं रहता, है ना, जब वो एंडोस्पोर में कन्वर्ट हो जाता है, है ना। देखिए क्या होता है एंडोस्पोर, क्या क्या कैसे कैसे इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं ना, क्या क्या इसकी विशेषताएं। तो देखिए हीट रेजिस्टेंट क्या होता है, पहला हमारा हीट रेजिस्टेंट होता है, दूसरा नॉन ग्रोइंग होता है, है ना, heat resistant and non growing cell होते हैं। उसके बाद देखिए एंडोस्पोर का फॉर्मेशन क्या होता है, तो is an example of cellular differentiation. ये किसका एग्जाम्पल है, सेलुलर डिफरेंशिएशन का एग्जाम्पल है, ये बात आप याद रखिएगा। It never occur when the bacteria are in exponential phase of growth, है ना, ये कभी भी कभी भी अकोर नहीं होगा कि आपका एंडोस्पोर जब एक्सपोनेंशियली क्या करेगा, बैक्टीरिया खुद को खुद को ग्रो करेगा, या मैं बोलूँ यहाँ फिजन होगा, इस तरीके से एक्सपोनेंशियली अगर ग्रो करता है तो देन कभी भी एंडोस्पोर का फॉर्मेशन नहीं होगा। ये बात क्लियर है। Such differentiation gets induced when essential nutrients get exhausted. क्या होता है कि जब ये डिफरेंशिएशन होता है तो कुछ आ, क्या कहते हैं, कुछ जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, एग्जॉस्टेड हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, if glucose is added to the medium during endosperm differentiation, जब एंडोस्पोर डिफरेंशिएशन हो रहा हो, अगर उसमें हम क्या कर दें, ग्लूकोज ऐड कर दें, क्या कर दें, ग्लूकोज ऐड कर दे, तो स्पोरुलेशन होगा उसमें। The sporulation event stop by inhibiting the enzymes that help sporulation, ठीक है। तो स्पोरुलेशन इवेंट क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, किसके द्वारा, एंजाइम द्वारा, है ना। इसमें जो स्पोरुलेशन होगा, स्पोर का फॉर्मेशन होगा, उसी को स्पोरुलेशन कहते हैं ना, तो वो क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। क्यों, क्योंकि एंजाइम्स को इनहिबिट कर देगा डेट हेल्प स्पोरुलेशन। और उसके बाद देखिए क्या है, स्पोर इनहिबिटिंग द एंजाइम्स, हाँ, तो वो क्या कर देगा, इनहिबिट कर देगा, देन उसके बाद स्पोर फॉर्मेशन में उसको मदद मिलेगा, है ना। देखिए क्या है, in fact growth and sporulation events are opposite process. Growth और स्पोरुलेशन क्या है, बिल्कुल ही अपोजिट फॉर्मेशन है, बिल्कुल ही अपोजिट फॉर्मेशन है। ये आपका ग्रोथ हो रहा था, चेन फॉर्म हो रहा था, है ना, डिवीजन हो रहा था, बाइनरी फिजन हो रहा था, लेकिन अगर हम स्पोरुलेशन की बात करें तो बिल्कुल ही ज्यादा क्या है, ये आपस में अपोजिट है, क्या है, अपोजिट है। बात क्लियर है यहाँ? तो देखिए क्या है, sporulation is regulated at both transcription and translational level, ठीक है। जो स्पोरुलेशन होता है वो रेगुलेट किन के कब कब होता है, तो देखिए बोथ ट्रांसक्रिप्शन, जब ट्रांसक्रिप्शन हो रहा होता है यानी जेने, जो आपके जेनेटिक मटेरियल्स हो रहे होते हैं वो क्या होते हैं, टूट रहे होते हैं ना, ब्रेक हो रहे थे। एंड ट्रांसले ट्रांसलेशन लेवल, ट्रांसलेशन जब ट्रांसलेट करता है ना डीएनए आरएनए डबल क्या कहते हैं, डबल स्ट्रैंड से सिंगल स्ट्रैंड से डबल स्ट्रैंड जब ट्रांसलेट करता है, या फिर मैसेंजर आरएनए, तो देखिए क्या होता है, स्पोरुलेशन रेगुलेट करता है किसको, किसको रेगुलेट करता है, ट्रांसक्रिप्शन को और ट्रांसलेशन को रेगुलेट करता है, ठीक है। The presence of different kind of mRNA, जो आपके क्या होते हैं, प्रेजेंस होते हैं किसके, different different kind of mRNA यानी मैसेंजर आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड्स होते हैं, जो कि क्या करते हैं, during growth and sporulation period suggests that transcription has major regulatory role in endospore differentiation. तो जो एमआरएनए होते हैं जो कि क्या होते हैं ग्रोथ में या मैं बोलूँ स्पोरुलेशन पीरियड में क्या सजेस्ट करते हैं, जो ट्रांसक्रिप्शन होता है वो मेजर रेगु क्या करता है, रेगुलेट रेगुलेटरी रोल प्ले करता है किसमें, एंडोस्पोर डिफरेंशिएशन में। अगर हम बात करें द जेनरा बैसिलस या क्लोस्ट्रीडियम की बात करें and a few cocci and spirilla की बात करें, ये टाइप्स ऑफ बैक्टीरियाज हैं जो कि फॉर्म करते हैं क्या, endospore. A comparison of an actively growing bacterium cells and endospore is provided in 4.1 table, ठीक है। तो ये कंपैरिजन है यहाँ पे, देखिए क्या है, जो कि एक्टिवली क्या करते हैं बैक्टीरियल सेल में आ, क्या कहते हैं आपका जो ग्रोइंग होता है या एंडोस्पोर फॉर्मेशन होता है, तो देखिए किस तरीके से होता है, कंपैरिजन हम देख बताते हैं। इसमें क्या है, दो चीजें हैं, एक है एंडोस्पोर सेल है और एक है बैक्टीरियल सेल। क्या है, bacterium cell, bacterium cell active होता है और ये क्या होता है, एंडोस्पोर इनएक्टिव होता है उस समय। देखिए क्या है, अगर हम ये आइटम अंडर कंपैरिजन, जिन जिन आइटम को हम लेने वाले हैं जिसको हम जिससे हम कंपैरिजन करेंगे, और ये क्या है, ये एक एक्टिव, एक्टिव बैक्टीरिया है और यहाँ पे हमने एंडोस्पोर को रखा है। तो अगर हम बात करें स्ट्रक्चर की बात करें, एक्टिव ग्राम बैक्टीरिया की, सॉरी बैक्टीरियम की बात करें, बैक्टीरियम यानी सिंगुलर बैक्टीरिया को हम बैक्टीरियम कहते हैं। तो typical gram positive cell, typical gram positive यानी पॉजिटिव टाइप वाला आ, आपको मिलेगा, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, तो वो क्या होता है, टिपिकल होता है। स्ट्रक्चर कैसा होता है, टिपिकल होता है। लेकिन अगर हम बात करें एन एंडोस्पोर की बात करें तो इसका इसके ऊपर क्या होता है, एक थिक स्पोर लेयर कोट होता है। क्या होता है, थिक स्पोर कोट होता है। बात आ गई समझ में आपको, बहुत ही ज्यादा मोटा होता है, तभी इसको क्या बनाता है, आ, इसको थोड़ा सा रिजिड बनाता है, हीट रेजिस्टेंट बनाता है, है ना, किसको, एंडोस्पोर को। क्यों? क्योंकि उसके पास थिक स्पोर कोट होता है। बात यहाँ पे समझ में आ गई आपको। फिर हम बात करें माइक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशन की बात करें तो आपका जो एक्टिव ग्राम बैक्टीरिया होता है वो क्या होता है, नॉन रिफ्रैक्टाइल होता है, है ना। माइक्रोस्कोप से जब हम ऑब्जर्वेशन करेंगे तो ये क्या होता है, नॉन रिफ्रैक्टाइल होता है। तो आपको मालूम भी होगा कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को हमें देखने के लिए स्टेन स्टेनिंग करना पड़ता है। लेकिन अगर हम बात करें एन एंडोस्पोर की बात करें तो वो रिफ्रैक्ट रिफ्रैक्टाइल होता है, उसे हम आसानी से देख पाते हैं, माइक्रोस्कोप द्वारा ऑब्जर्वेशन कर लेते हैं। अगर हम उसमें कैल्शियम की बात करें, मिनरल्स है ना, तो कैल्शियम क्या है कि आपका लो पाया जाता है किसमें, बैक्टीरियम में, एन एक्टिव बैक्टीरियम में लो पाया जाता है। लेकिन अगर एंडोस्पोर की बात करें तो उसमें हाई पाया जाता है। अगर हम पॉलीसेकेराइड की बात करें, पॉलीसेकेराइड की बात करें तो क्या है, एक्टिव बैक्टीरिया में हमारा हाई पाया जाता है और एंडोस्पोर में हमारा अब्सेंट होता है। क्या होता है? अब्सेंट होता है, ठीक है। और आगे देखिए क्रिस्टलिन प्रोटीन, क्रिस्टलिन प्रोटीन क्या है, आपको अब्सेंट मिलेगा किसमें, बैक्टीरिया में, एक्टिव बैक्टीरिया में, लेकिन हम एंडोस्पोर की बात करें तो हाई मिलेगा। फिर अगर हम सल्फर अमीनो एसिड की बात करें तो सल्फर अमीनो एसिड इसमें क्या होगा, लो मिलेगा और एंडोस्पोर में क्या होगा, हाई मिलेगा। उसी तरीके से एंजाइमेटिक एक्टिविटी की बात करें तो इसमें एंजाइम, सॉरी, एंजाइमेटिक एक्टिविटी जो होगा हाई होगा, इसमें लो होगा, क्योंकि आपको समझ में आ ही रहा होगा क्योंकि ये एक्टिव बैक्टीरिया है और ये इनएक्टिव एंडोस्पोर है ना, तो यहाँ पे एक्टिविटी नहीं हो रही तो एंजाइम, एंजाइमेटिक एक्टिविटी भी आपको देखने को, अ, कम मिलेगी किसमें, एंडोस्पोर में। अगर हम बात करें मेटाबोलाइट्स की तो मेटाबोलाइट्स भी इसमें हाई होता है, इसमें लो होता है। अगर हम मैक्रो मॉलिक्यूल्स की बात करें जो सिंथेसिस करता है वो हाई इसमें होता है किसमें, बैक्टीरिया में। एंड देन इसमें क्या होता है, लो या फिर एब्सेंट ही होता है, है? अगर हम एमआरएनए की बात करें तो इसमें प्रेजेंट होता है, इसमें लो या एब्सेंट होता है, ठीक है। एंड देन देखिए इरेडिएशन रेजिस्टेंस की बात करें तो ये क्या है, इरेडिएशन, अ, रेजिस्टेंस की बात करें तो इसमें लो होता है एंड देन, अ, एंडोस्पोर में क्या होता है, हाई होता है। अगर हम ब-, बात करें रेजिस्टेंस टू केमिकल तो केमिकल से रेजिस्टेंस क्या होता है, इसमें लो होता है एंड देन इसमें क्या होता है, हाई होता है एंडोस्पोर में। अगर हम बात करें सस्टेनेबिलिटी टू डाई तो ये सस्टेनेबल होता है और ये क्या होता है, ओनली विथ स्पेशल मेथड, यानी इसको स्पेशल मेथड द्वारा, अ, सस्टेनेबिलिटी किया जाता है। देन देखिए क्या है, लाइसोजेनिक की बात करें तो ये लाइसोजेनिक सेंसिटिव होता है और इसमें क्या होता है, रेजिस्टेंट होता है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। यहाँ पे एक चीज़ और लिखा पड़ा है, methanotropic organism are all gram negative bacteria. जितने भी मेथनोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या होते हैं, ग्राम नेगेटिव, अ, होते हैं। और क्या होता है, स्ट्रिक्ट एरोब्स, वो क्या करते हैं, एरोब्स को स्ट्रिक्ट करते हैं। एरोब्स क्या होते हैं, जो कि मतलब, अ, देखिए क्या है, grow more rapidly under the reduce oxygen tension, यानी एक तरीके से कहते हैं कि जब वो ग्रो होता है ना, रैपिडली ग्रो होता है, तो वो ऑक्सीजन टेंशन को क्या करता है, रिड्यूस करता है। दे आर यूनिसेलुलर रॉड्स, है ना, ये क्या होते हैं, यूनिसेलुलर रॉड्स भी होते हैं, वेब्रियोज में भी फाइंड आउट होते हैं, मिलते हैं, कोसी शेप में भी मिलेंगे आपको और पायरीफॉर्म सेल्स में भी मिलेंगे। They are often motile by means of popular sorry polar flagella, मतलब ये जो क्या है, अ, ये मोटाइल किसके थ्रू होते हैं, तो इसमें जो पोलर फ्लैगला होता है, पोलर फ्लैगला ऐसे पुश करता है, देन उसको मूवमेंट करने में हेल्प करता है। तो ये क्या होता है, मोटाइल किसके थ्रू होता है, पोलर फ्लैगला के थ्रू मोटाइल होता है। They all are form some types of resting structure, ठीक है, ये क्या होता है, सभी स्ट्रक्चर में आपको देखने को मिल जाएगा। Most methanotrophs are obligate methanophiles, ठीक है, जो कि मेथनोट्रॉप जो होते हैं वो ऑब्लिगेट करते हैं मेथनोफाइल्स को, मतलब that grow on methane as substrate, है ना। ये क्या होते हैं, मीथेन में आपको ग्रो होते हुए दिख जाएंगे, but incapable in grow growth on compound with carbon bond, carbon carbon bond में आपको नहीं मिलेंगे ये देखने को। आगे समझ में।
इनकैपेबल होते हैं ग्रो होने में। तो देखिए हमने बात कर लिया, इससे पहले हमने क्या एंडोस्पोर के बारे में बात करा। अब एक्सोस्पोर क्या होता है, एक्सोस्पोर को देखते हैं। एक्सोस्पोर क्या होता है, ये भी एक प्रकार का स्पोर होता है। देखिए exospores are desiccation, desiccation resistant resting cells formed by certain bacteria, ठीक है। ये क्या होता है, डेसिकेशन रेजिस्टेंट होता है और वो क्या था, हीट रेजिस्टेंट होता है, है ना। Resting cells formed by certain bacteria, और वो क्या होता है, सर्टेन बैक्टीरिया द्वारा फॉर्म होता है। देखिए स्पेशली मेथनोट्रॉप्स टाइप टू, यहाँ पे अभी मेथनोट्रॉप्स मैंने बता दिया क्या होते हैं। अगर मेथनोट्रॉप्स टाइप टू की बात करें, यानी एग्जांपल्स में मेथनो, मेथाइलोसाइनस और Methylobacterium. They are produced by budding from one pole of the cell, यानी देखिए क्या है कि ये प्रोड्यूस किसके थ्रू होते हैं, बडिंग के थ्रू होते हैं, यानी किसी एक पोल से वो क्या होते हैं, डिवाइड होते हैं। जब वो मैच्योर हो जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं, have a complex wall and a fibrous capsule, और वो क्या होता है, जब मैच्योर बना लेते हैं तो उनके पास क्या हो जाता है, एक कॉम्प्लेक्स वॉल हो जाता है उसके पास, है ना, उसके आसपास क्या होता है, कॉम्प्लेक्स वॉल हो जाता है। एंड देन क्या होता है, आ, आ, और एक तरीके से फेब्रस, फेब्रस कैप्सूल बना लेते हैं, कैप्सूल की तरह हो जाते हैं। Such exospores are refractile and exhibit non metabolic activity, और ये क्या होते हैं, ये एक्सोस्पोर क्या होते हैं, रिफ्रैक्टाइल होते हैं और इसमें किसी भी प्रकार की नॉन नो मेटाबॉलिक एक्टिविटी, आपको मेटाबॉलिक एक्टिविटी नहीं मिलेगी। अगर हम बात करें बडिंग के बाद, तो बडिंग के बाद क्या होता है, जो मदर सेल होता है इनकैपेबल हो जाता है ग्रोथ एंड डिवीजन में, यानी वो, यानी वो फर्दर क्या है, ग्रोथ एंड डिवीजन नहीं कर पाता है, ठीक है। Even, uh, when provided with essential nutrients for growth, अगर हम बात करें, हाँ, अगर जब तक उसमें क्या कहते हैं, uh, एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स ग्रोथ, मतलब एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स मिल रहा है, मतलब वो क्या करती है, मतलब जो मदर सेल होता है वो, uh, इनकैपेबल होता है और वो क्या करती है, तब तक क्या करती है, एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कर करवा मतलब करते हैं। देखिए आफ्टर सिस्ट, सिस्ट फॉर्मेशन की बात करेंगे, सिस्ट क्या होता है, सिस्ट देखिए क्या है, the cyst are also produced by the certain methanotrophs type two. ये मेथनोट्रॉ-, मेथनोट्रॉप्स टाइप टू जो है, मेथलो, Methylocystis and most all of the methyl, Methylocystis type one genera and Azotobacteria जो है, एजेटोबैक्टीरिया है ना, ये आपका क्या फॉर्म करता है, एजेटोबैक्टीरिया ये सिस्ट फॉर्मेशन करता है। क्या करता है, सिस्ट फॉर्म करता है, सिस्ट प्रोड्यूस करता है। During cyst formation, cyst for, formation के दौरान क्या मिलेगा आपको, the entire vegetative cells enlarge. जो वेजिटेटिव सेल्स, यानी जो वेजिटेटिव सेल्स कहने का मतलब जो टूटेगा या डिवाइड होगा वो क्या हो जाता है, एनलार्ज हो जाता है, थोड़ा बड़ा हो जाता है, बिकम स्फेरिकल, स्फेरिकल होने लगता है एंड एडिशनल सेल्स वॉल्स उसमें डिपॉजिट हो जाता है। क्या होता है, एक एडिशनल सेल वॉल डिपॉजिट हो जाता है। Extend, extensive accumulation of poly beta hydroxyl, hydroxyl butyrate में अकोर। और ठीक है, जब वो एक्सटेंसिव एक्यूमुलेशन होने लगता है तो उसमें क्या एक प्रोड्यूस होता है, अकोर होता है, तो पॉली, पॉली बीटा हाइड्रोक्साइल, ब्यूटेरेट है ना, अकोर होता है। Cyst are also desiccation resistant. Cyst भी जो होता है आपका डेसिकेशन रेजिस्टेंट होता है, ये आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये क्या है आपको सिस्ट फॉर्मेशन। देखिए इस प्रकार से सिस्ट फॉर्मेशन होता है। ये देखिए आपको ये वेजिटेटिव सेल मिल जाएगा, ये आपका वेजिटेटिव सेल है, वेजिटेटिव सेल है, यहाँ पे आपका क्या है, जेनेटिक मटेरियल है। क्या है ये, जेनेटिक मटेरियल है, है ना, जेनेटिक मटेरियल है ये, जेनेटिक मटेरियल, या फिर हम कह सकते हैं इसे क्रोमोसोम भी कह सकते हैं, जेनेटिक मटेरियल है। फिर क्या है ये डीएनए, डीएनए क्या होता है, यहाँ कंडेंस होता है। क्या होता है, डीएनए कंडेंस होता है। कंडेंस होने के बाद क्या देखने को मिलता है कि यहाँ पे transverse wall begin to form. यहाँ पे क्या है, ट्रांसवर्स वॉल बनने लगता है, ट्रांसवर्स वॉल इस तरीके से ट्रांसवर्स वॉल बनने लगता है, जो कि क्या होता है एक तरीके से इसको डीएनए या जेनेटिक मटेरियल को दो मतलब दो कर देता है ना, डबल कर देता है। देन देखिए क्या है, spore material separated formation of four spore. अब ये जो स्पोर मेटल है, जिससे स्पोर के अंदर जो मेटल होता है, जेनेटिक मेटल है, वो क्या होता है, वो सेपरेट हो जाता है और एक तरीके से फॉर्म क्या कर लेता है, फोर स्पोर। क्या कहते हैं, फोर स्पोर, है ना। ये क्या है, फोर स्पोर को फॉर्म कर लेता है। फोर स्पोर फॉर्म होने के बाद क्या होता है, वेजिटेटिव सेल क्या होता है, ग्रो होने लगता है अराउंड स्पोर। और वेजिटेटिव सेल क्या है के अंदर ही क्या होता है, स्पोर क्या होता है, ग्रो करने लगता है। बात यहाँ पे समझ में आ गई। फिर अगर हम बात करें यहाँ देखिए, spore forms multi layered coating, और स्पोर उसके बाद अंदर में ही जब ग्रो कर रहा होता है इस तरीके से, ये जो ग्रो कर रहा होता है उसमें क्या हो, मल्टी लेयर, यहाँ पे देखिए पिंक लेयर है, ब्लू लेयर है, इस तरीके से ये मल्टी लेयर्ड फॉर्म करने लगता है। क्या होता है, मल्टी लेयर फॉर्म करने लगता है, ठीक है, मल्टी लेयर फॉर्म करने लगता है। उसके बाद देखिए क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, स्पोर क्या कर देता है, सेल को लाइसिस कर देता है। लाइसिस यानी ब्रस्ट कर देता है। यहाँ से यहाँ देखिए ब्रेक हो जाता है। एंड देन ब्रस्ट होने के बाद क्या होता है, ब्रस्ट होने के बाद क्या होता है, जो आपका स्पोर होता है वो रिलीज हो जाता है। किससे, सेल से क्या हो जाता है, रिलीज हो जाता है ना, रिलीज हो जाता है। बात क्लियर है। अब यहाँ पे हम बात करें यहाँ एंडोस्पोर की बात करें तो यहाँ पे एंडोस्पोर का स्ट्रक्चर दिया हुआ है। ये एंडोस्पोर इस तरीके का होता है। एंडोस्पोर में ये देखिए आउटर कोट है जो कि बहुत ही ज़्यादा थिक होता है, दिख, देखने को भी आप दिख रहा है ना, ये बहुत ही ज़्यादा थिक होता है लेयर, है ना, थिक लेयर होता है, बहुत ही मोटा होता है। इनर कोट की बात करें तो ये पतला सा इनर कोट है। इसके बाद आपको कॉर्टेक्स देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इसके बाद अंदर में आपको ये जीनोम मिल जाएगा, यानी जेनेटिक मैटर आपको देखने को मिल जाएगा। ये एंडोस्पोर था। तो देखिए ये यहाँ पे हमारा ये वाला जो पहला टॉपिक था ये खत्म हुआ। और इसमें कुछ ऐसे क्यों दे रखा है, ऐसे क्यों में क्या है कि यहाँ पे वो बताया गया है कि during binary fusion in a bacterial cell a new cell wall formation is. तो देखिए जब आपका क्या होता है बाइनरी फ्यूजन हो रहा होता है किसमें, बैक्टीरियल सेल में, जब new cell wall form formation होता है किसमें, इस तरीके से, इस तरीके से न्यू सेल वॉल जब फॉर्मेशन होता है तो देन वो किस तरीके से मूव कर रहा होता है, अपोजिट मूव कर रहा होता है, बिल्कुल ये मान लीजिए। और जब अपोजिट मूव कर रहा होता है तो कौन सा फोर्स लग रहा होता है, तो सेंट्रीपिटल, सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा होता है, ठीक है, सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा होता है।
तो इस तरीके से क्या होता है, सेंट्रीपेटली वो फोर्स लगाते हैं, देन उसके बाद ये सेपरेट हो जाते हैं। तो देखिए क्या है इसमें, इसका आंसर क्या होगा, तो सेंट्रीपिटल होगा, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल नहीं होगा, अंदर की तरफ नहीं, यहाँ पे अपोजिट फोर्स लगाते हैं तो क्या है, सेंट्रीपिटल होगा, ठीक है। देन अगर हम बात करें इन स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस की बात करें, जिसके क्या है कि the plane on all division, ठीक है, तो क्या है, आ, कौन से प्लेन में डिवीजन होता है, ऑल डिवीजन उसके कौन से प्लेन में होता है, कि वो एनी प्लेन में होता है ना, राइट एंगल में नहीं, एनी प्लेन में, तभी तो वो उसके आपके इरेगुलर देखने को मिलेंगे, है ना, कहीं भी कोई भी आ, क्या कहते हैं सेल्स क्या हो जाता है, सेपरेट हो जाता है, देन एक तरीके से स्ट्रेप्टोफाइलोकोकस बनाता है। देखिए फिर उसके बाद क्या है, सी क्या है हमारा, addition of glucose to the culture medium. अगर हम कल्चर मीडियम में क्या करते हैं, एडिशन ऑफ ग्लूकोज डालते हैं तो क्या करता है, इनहेंस करता है या इनहिबिट करता है, है ना, क्या करता है बताइए, एंजाइम्स को इनहिबिट करता है, इनहेंस करता है या इनहिबिट करता है, तो इसका सही आंसर है इनहिबिट करता है, ठीक है। बैक्टीरियल एंडोस्पोर में, है ना, बैक्टीरियल स्पोर एंडोस्पोर में जब हम ग्लूकोज को का एडिशन करते हैं तो एंजाइम को क्या करता है, इनहिबिट करने का काम ग्लूकोज इनहिबिट करता है। तो देखिए क्या है, बैक्टीरियल एंडोस्पोर को इनहिबिट करता है, देखिए इसका ये रहा आंसर। अगला था कि द बैक्टीरियम एजिटोबैक्टर प्रोड्यूस, तो एजिटोबैक्टर प्रोड्यूस क्या करता है आपका, एजिटोबैक्टर प्रोड्यूस करता है आपका, बताइए, एक्सोस्पोर फॉर्मेशन करता है, ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ, एक्सोस्पोर फॉर्मेशन करता है एजिटोबैक्टर, सॉरी सिस्ट है, सिस्ट है, सिस्ट, सिस्ट फॉर्मेशन करता है। क्या करता है, सिस्ट फॉर्मेशन। मेरे को लग ही रहा था कि सिस्ट होगा, ये देखिएगा सिस्ट फॉर्मेशन करता है, ठीक है। सिस्ट यानी मेथनोटाइप्स जो भी होते हैं, ये मेथनोफाइलो सिस्ट होते हैं ना, मेथनो मेथनोट्रॉप्स होते हैं, हाँ मेथनोट्रॉप्स होते हैं। तो ये क्या होता है, सिस्ट फॉर्मेशन करता है। तो गाइस अगला टॉपिक हमारा रहेगा जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे, इस वीडियो के अगले पार्ट में पढ़ेंगे। और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन में हम सारे ये जो टॉपिक्स है हमारे, कंजुगेशन है, ट्रांसफॉर्मेशन है, कंडक्शन, ये ट्रांसडक्शन है, इन सब के बारे में हम डीपली आराम से पढ़ेंगे। तो गाइज आप सभी को अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कर दें, एंड देन आपको वीडियो इस और भी videos चाहिए इसी से रिलेटेड और भी videos चाहिए तो देन आपको चैनल सब्सक्राइब करना होगा। तो गाइज जाके आप फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि हमारे आने वाली आ, सभी videos की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करिए ताकि हमारी पहुंच उन स्टूडेंट्स तक भी पहुंचे जो कि अभी तक हमारे से जुड़े नहीं हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये सपोर्टिव लगा हो तो ज़रूर आप कीजिएगा और कमेंट करके बताइए कि गलती कहाँ थी, देन हम उसमें क्या सुधार लाएंगे, ठीक है guys. Thank you very much, bye.